अजमेर में मौजूद ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती की दरगाह में हिंदू शिव मंदिर होने के दावे का वाद बुधवार को न्यायालय ने स्वीकार करते हुए पक्षकारों को नोटिस जारी करने का आदेश दिया है। दिल्ली निवासी हिंदू सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष वादी विष्णु गुप्ता ने विभिन्न साक्ष्य के आधार पर Ajmer Dargah में संकट मोचन महादेव मंदिर होने का दावा पेश किया था। बता दें कि मामले में मंगलवार को भी सुनवाई हुई थी, उसके बाद बुधवार को भी न्यायालय में सुनवाई हुई और न्यायालय ने वाद को स्वीकार करते हुए दरगाह कमेटी, अल्पसंख्यक मामलात व भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण धरोहर को नोटिस जारी करने के आदेश जारी किए हैं। वहीं विष्णु गुप्ता की ओर से हरदयाल शारदा की ओर से लिखी पुस्तक का हवाला देते हुए वाद प्रस्तुत किया गया था, जिसमें उन्होंने अजमेर की दरगाह में शिव मंदिर होने का दावा किया है। इस मामले में अगली सुनवाई 20 दिसंबर 2024 को की जाएगी। हिंदू पक्ष का दावा क्या था, चलिए जानते हैं। दरगाह की जमीन पर पहले भगवान शिव मंदिर था। मंदिर में पूजा और जलाभिषेक होता था। याचिका में अजमेर निवासी हरविलास शारदा द्वारा वर्ष 1911 में लिखी पुस्तक का हवाला दिया गया। पुस्तक में दरगाह के स्थान पर मंदिर का जिक्र था। दरगाह परिसर में मौजूद 75 फीट लंबे बुलंद दरवाजे के निर्माण में मंदिर के मलबे के अंश हैं। तहखाने में गर्भगृह होने का प्रमाण पत्र है। बताते चले कि इससे पहले हिंदू सेना की तरफ से मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट के समक्ष याचिका पेश की गई थी। इनकार कर दिया गया था कि यह उनके क्षेत्राधिकार से बाहर है। इसके बाद जिला अदालत में याचिका पेश की गई। इस खबर को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर दें। ऐसी खबरों के लिए जुड़े रहें द थिंकर टीवी के साथ। धन्यवाद।